अब glass skin अचीव करने के लिए आपको कोई भी कोरियन स्किन केयर रूटीन या फिर प्रोडक्ट्स फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कैसे आप 10 मिनट के अंदर आपकी स्किन को ट्रांसफॉर्म कर सकते हो डल से इस तरह की glowing just like glass skin. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप एक बाउल में ले लीजिए वन टीस्पून बेसन and one teaspoon rice flour, mix कर लीजिए। उसके बाद आप एलोवेरा जेल ले लीजिए, मैं खादी का यूज़ कर रही हूँ, वन टीस्पून इसमें डाल दीजिए। आप चाहो तो नेचुरल भी यूज़ कर सकते हो aloe vera gel. And lastly मैं विटामिन ई ऑयल की कैप्सूल की जो ऑयल होती है ना, जो आपको मेडिकल शॉप में ईजिली मिल जाएंगे, एक कैप्सूल से ऑयल इसमें डाल के अच्छी से मैंने मिक्स कर लिया। उसके बाद फेस पर थोड़ा सा पानी डाल के मतलब फेस को गीला कर लीजिए। उसके बाद ये जो मिक्सचर है आपकी फेस पर अच्छी से अप्लाई कर लीजिए। अगर आपके फेस पर मेकअप है, बहुत ज़्यादा डर्ट है, तो आप पहले फेस को आपके रेगुलर फेस वॉश से वॉश कर लीजिए, उसके बाद ये स्टेप फॉलो कीजिए। ये जो मिक्सचर मैंने बनाया है aloe vera gel, rice flour, besan and vitamin E oil, ये सारी चीज़ें जो है ना आपकी फेस को डीपली क्लीन करेगी, एक्सफोलिएट करेगी। तो आपकी फेस पर इसे सर्कुलर मोशन में दो से तीन मिनट तक रब कीजिए, उसके बाद वॉश। फर्स्ट यूज़ में ही देखेंगे आपकी फेस की जो सरफेस है वो काफ़ी स्मूथ हो जाएगी, आपकी फेस फर्स्ट स्टेप से ही ग्लो करेगी। नेक्स्ट जो स्टेप है, ये बहुत सारी स्टेप्स एक साथ है। अब बस खाली आपके हैंड पे, मतलब आपके हैंड क्लीन एंड क्लियर होना चाहिए। एक teaspoon aloe vera gel and उसके साथ एक विटामिन ई की जो कैप्सूल है उसकी ऑयल एंड थोड़ी सी आमंड ऑयल, मैं रोगन बादाम जो आमंड ऑयल है हमदर्द का वो ऑयल बस तीन से चार ड्रॉप यूज़ कर रही हूँ। अच्छी से मैंने मिक्स कर लिया मेरी हैंड पर ही। एंड क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा लीजिए, मतलब आपकी जो नॉर्मल मॉइस्चराइज़र आप जितनी क्वांटिटी में लेते हो उससे डबल लीजिए। एंड आपकी पूरी फेस पर एक आ, मतलब मोटा सा थिक सा लेयर अप्लाई कर लीजिए। ये आपकी फेस पैक की काम करेगी, मसाज क्रीम की काम करेगी, रिपेयर क्रीम की काम करेगी, डीप मॉइस्चराइजिंग की काम करेगी। तो इसे आपकी फेस पर आप minimum ten minutes, maximum forty minutes, thirty minutes भी रख सकते हो। तो पंद्रह मिनट के बाद जो ये क्रीम है आप देख ही सकते हो फेस पर आधा से ज़्यादा अब्जॉर्व हो गई। आप जितना देर रखोगे ना उतना देर ये अब्जॉर्व, मतलब आपकी फेस ये अब्जॉर्ब कर लेगी आपकी स्किन। उसके बाद इसे और भी अच्छी से पेनिट्रेट करने के लिए मैं फेस को मसाजिंग कर रही हूँ। आप चाहो तो कर सकते हो, बहुत अच्छी रिजल्ट मिलेगी आपको और भी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगी। या फिर आप चाहो तो इससे आ, मतलब फेस को वॉश या फिर डैम्प क्लॉथ से वाइप आउट भी कर सकते हो। मैंने थोड़ी देर मसाज किया, उसके बाद फेस की एक साइड में जस्ट वाइप आउट करके आपको दिखा रही हूँ कि फेस कितना ग्लो कर रही है। मतलब मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने से फेस चमकती है, बट आप देखो मैंने मॉइस्चराइज़र हटा दिया है, दोनों साइड पर आप डिफरेंट देखो, बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। फेस पर एक्चुअली ग्लो आ जाती है guys, just like glass skin.
आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। डेली बेसिस पर करने की ज़रूरत नहीं है, आप हफ्ते में एक या फिर दो बार कर सकते हो। अगर आपको टाइम नहीं मिलती है फेशियल करने की या फिर डीप क्लीन करने की स्किन को, तो आप ये स्टेप्स ज़रूर फॉलो कर सकते हो। जो भी प्रोडक्ट्स मैंने यूज़ किया है, सारी प्रोडक्ट्स के लिंक जो है ना मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालने की कोशिश करूँगी, आप चाहो तो जाके बाय कर सकते हो। एंड ये फेशियल ज़रूर ट्राई करना अगर आपको अच्छी लगती है। अगर आपको रिजल्ट अच्छी मिलती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बताना। Thank you so much for watching, bye.